सब्सक्राइब कीजिए टैकी जैमीन को और बेल आइकन को दबाएए लेटेस्ट टेक्नोलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए पुश्कार दोस्तों मेरा नाम है जैमीन आप देख रहे हैं टैकी जैमीन दोस्तों में दो स्मार्टफोन की कंपेरिजन वीडियो लेके आएगा है जो इसमें पहला दो स्मार्टफोन रियान्मी की तरफ से आनावाला रियान्मी एक्स्टू जो फिलाल अभी अभी लांच होआ है और दूसरी तरफ हमारा शाओमी की तरफ से आनावाला शाओमी का रे रहएंगा तो परया हम दोनों स्मार्ट फोन की पहले डिस्पले की बात करते है 그래도 तो डिस्पले में आपको घ ल कीके ाटिस्पले में कि मुलती है सीए दिस फेले खेड़ कि के साथ मैं आपको अब भी ये फोन बहुत ही अच्छा देखने को मिल जाता है लेकिन यहां में बात करते है रेडमी के K20 के डिस्पले के तो इसमें भी आपको 6.39 इंचीज की फूल एक प्रेड रिजर्शन के साथ में आपको सुपर एमिलेट स्कीन देखने को मिल जाती है जिसमें आपको बताता है कोई भी नॉच देखने को ने इंची ने इसमें अची बात है कि डिस्पले कॉलिटी में दोनो इस अच्छे लेकिन आपको कौन से पसंद है उसके दोनो स्मार्टफोन के चीप सेट की बतानी को पर को बाते है कि यहाँ आपको pre다 220 ब्राते न कीमें अच्छे आपको अच्छे सिरीस का वीटईयेक देखने को मिल जाता है विल्यूत के मामने यह स्मार्टफोन भी बहुत ही अच्छा है लेकिन यहां में बात करते है रेड्मी के K20 के चिपसेट की तो इसमें भी आपको स्मार्टफोन के चिपसेट के मामले में अब बात आती दोनों स्मार्टफोन के चिपसेट के मामले में अब बात आती दोनों स्मार्टफोन के चिपसेट के चिपसेट के चिपसेट के चिपसेट कर सकते हो यह बहुत अच्छी बात है लेकि यहां में बात करते है रेड्मी के K20 के तो बताता हूंगा इसमें आपको दो अलग अलग वरेंट देखने को मिल जाते हैं अब बात आती दोनों स्मार्टफोन के रे Animal camera की बातना परन देखने को मिल जाते है रेइल्मी के 64 Mbps primary lense देखने को मिल जाता है जिसमें आपको Samsung ZW1 sensor Penny Cup F1.8 इए 5.8 इपेचर देखने को मिल जाता है तीसरा result container perché one camera 2 मेगा विक्सले का जो email bord एक tab ekran ओर तेखने को मिल जाता है और चौथा ओक्षन hanging साथ में और 915 fps तक का सुपर स्लो मोशन का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है फीचेट के मामले यह स्मार्टफोन बहुत ही अच्छा देखने को मिल जाता है शोनी आयमक्स 582 का सेंसर देखने को मिल जाता है और तीसरा यह मेंदधी आयमक्सं का पिल जाता है देखने को मिल जाती है और 4K और 1080p तकी 13-16fps दोनों में recording कर सकते हो यह इस option के साथ में और इसमें भी आपको 9-16fps तक का Realme X2 में आपको 64 Megapixel को Quad camera के setup देखने को मिल जाता है तो यह फरक्त है तो camera के मदल थोड़ा सा बेटर है आपको Realme X2 देखने को मिल जाता है अब बात आती ही दोनों स्मार्टफॉन के Selfie Camera के दबतन जाएंगा Realme X2 में आपको 32 MP की Front Facing Selfie देखने को मिल जाती है जिसका aperture F2.0 का इसमें aperture देखने को मिल जाता है HDR Camera और 10 MP तक की 13 MP तक recording कर सकते हो EIS Option के साथ में लेकिं यहां में बात करते हैं अब बात इसमें आपको लो लाइट के साथ में और इसमें आपको 20 MP की Selfie देखने को मिल जाते है जिसका aperture F2.2.0 का से aperture देखने को मिल जाता है HDR Camera और 10 MP तक की 13 MP तक recording कर देखते हो तो MP काउंट के मुकारबे अन तपेपर बात करें तो Realme X2 थोड़ा सा बैटर देखने को मिल जाता है Selfie camera के मामले और इसमें आपको जो features मिल जाता है Night में आपको Selfie कीचने का बहुत ही अच्छा एक feature देखने को मिल जाता है जिसमें आपको Low Light Condition में बहुत ही अच्छी Selfie कीच सकते हो यहां पे अब बात आती ही दोनों स्मार्टफोन के बैटरी असर्फ्टर की तो दोनों स्मार्टफोन में आपको सेम बैटरी देखने को मिल जाती 4000 mAh की आपको बैटरी देखने को मिल जाती ही लेकिन यहां पे एक फरक है कर्टारे अब बात आती ही दोनों स्मार्टफोन की Connect T-T सेंसर के मोइं दोनों यहां और यहां भॉहत ही अच्छी है दोनोंमे आपको सेम जैसे features देकने को मिल जाती है नेकिनम यहां यह फरक है लेकिट एक साथ लेकिद रेडमी के K20 में आपको डियोल नेनो सीम का ही सपोर देखने को मिल जाता है तो यह फरक है ज्यादा फरक देखने को नहीं मिलता द्यूल बेंड वाइफाई और डूटूथ का 5.0 दोनों स्मार्टफोन देखने को मिल जाते हैं तो अब बात आती दो 9999 की प्राइस पर फोन पडेगा और तीसरा ते एट GB वाला विरेंट उसकी प्राइस की बात करो तो ओ कि दू और दूसरा जो वेरेंट है 6GB, 128GB और वेरेंट इसकी प्राइस की बाद करूं तो इसकी प्राइस 22 ट्रिपल ना राइस की प्राइस में की फोन पड़ता है एर्ली प्राइस बहुत ही जाधा है क्योंकि यहां पर आपको जो हायर वेरेंट है यहां पर फरक यह है कि इसमें तो फीचर से वह आपको थोड़े से कम देखने को मिल जाते है आल ओवर कंक्लूजन की बात करूं तो बता दोनों स्मार्टपोन बहुत ही अच्छे है आपको बहुत ही स्पेसिविकेशन बहुत अच्छी देखने को मिल जाती है लेकिन अभी जो फिलल आपको फोन लेना हुई हो तो आप रियल्मी का एक्स्टू ले सकते हो तो मुझे बताना कि आपको कॉन्स दफोन अच्छे लगा रियल्मी एक्स्टू या रेड्मी का के 20 कॉमेंट सेक्षन में जरू बताना फिलल इस वीडियो में इतना ही दूस्तों आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करे शेट करें करें सब्सक्राइब करना मत बूले में ऐसी आपको